मान्यवर, किस बात की राजनीति? हमारे देश में वो हालात हो गए हैं। अब लोग प्रश्न उठाते हैं, राम थे या नहीं थे? द तेरे की बुद्धि का दिवाला निकल गया। राम पे प्रश्न उठाते हैं, महावीर थे या नहीं थे, कृष्ण थे या नहीं थे। ए, कैसे कैसे लोगों की दिमाग की खुजलियां हैं, खुजलाते रहते हैं, समाज को लड़ाते भिड़ाते रहते हैं। मैं pulak sagar कहता हूँ, वो थे या नहीं थे, ऐसे इतिहासों को खगालने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं कहता हूँ, उस इतिहास को वहीं दफन कर दो जो आदमी को आदमी से तोड़ता हो, उस इतिहास को वहीं खत्म कर दो जो इंसानियत की हत्या करता हो। इतिहास तो वही अमर होते हैं जो आदमी से आदमी को जोड़ने का काम किया करते हैं। किन इतिहासों को तलाश रहे हो, किन में देख रहे हो, उनके माता पिता कौन थे, उनका गांव कौन था? अरे गांव और माता पिता से कुछ नहीं होता मेरे भाई। मेरे माँ बाप के नाम से तुम्हारा कल्याण होने वाला नहीं है, है मेरे गांव से तुम्हारा उद्धार होने वाला नहीं है। यदि तुम्हारे जीवन का कल्याण है तो संत के माध्यम से जीवन का कल्याण हुआ करता है। कैसी कैसी बातें, कैसी कैसी अफवाहें देश को तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं लोग। मेरा भारत फट चुका है, मेरे भारत के टुकड़े टुकड़े हो रहे हैं। ये दर्द लेकर आज मैं यहाँ पर आया हूँ। मुझे कुछ नहीं चाहिए, एक संत को क्या चाहिए, मुझे क्या लेना देना। मेरे तन पे तो कपड़े भी नहीं हैं, मैं तो नंगे बदन और नंगे पांव पूरे हिंदुस्तान की यात्रा किया करता हूँ। मुझे कुछ नहीं चाहिए अपने लिए। लेकिन आज मैं यहाँ पर आया हूँ तो एक बात ध्यान रखना शिरडी वालों, एक बात ध्यान रखना यहाँ पर बैठे हुए श्रद्धालुओं, मैं कैंची लेकर नहीं, मैं सुई धागा लेकर के आया हूँ। कैंची कपड़े को काटा करती है और सुई धागा फटे हुए कपड़े को सिलने का काम किया करती है। मैं आपसे इतना ही कह रहा हूं, मेरा भारत फट चुका है, मेरा हिंदुस्तान के टुकड़े टुकड़े हो चुके हैं। अब कोई नेता इसे जोड़ने का प्रयास नहीं करेगा। हम संत ही सुई धागा बनकर फटे हुए भारत को जोड़ने का प्रयास करेंगे।